दोस्तों, Indian renewable energy development agency limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज हमने गिरते बाजार में भी काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी है और यहाँ पे नई सरकार का गठन हो चुका है और यहाँ पे आने वाले समय रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए बिल्कुल वैसी ही प्रबल संभावना दिख रही है। तो अच्छे से समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि क्या इस समय इरेडा में निवेश करना चाहिए, फंडामेंटली कंपनी कितनी मजबूत है। दूसरी तरफ अगर हम यहाँ पे salasar techno इंजीनियरिंग की बात करें तो यह कंपनी जिस तरह से रेलवे के सेक्टर के लिए हो या फिर पावर सेक्टर के लिए बहुत सारे स्ट्रक्चर कंपनी बनाती है, इसका बिजनेस वाकई में मोनोपोली है और स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। क्या यहाँ से एंट्री का मौका बनता है? साथ में अगर हम infibeam avenues की बात करें तो कंपनी का बिजनेस बहुत ही अच्छा है। ये छोटा पेनी स्टॉक बड़ा धमाका करने को तैयार हो चुका है। क्या इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए? क्योंकि स्टॉक देख सकते हो कि पिछले कुछ दिनों से कंसोलिडेटेड हो रहा है, एक नई तेजी के लिए ट्रिगर का इंतजार कर रहा है। साथ में एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही शानदार स्प्लिट देने जा रही है। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले इरेडा की बात करें तो आज क्लोजिंग 180 पर रही है, जहां पे 1.09% की तेजी देखने को मिली। वैसे इंट्राडे में 183 तक स्टॉक चला गया था। अब आप देख सकते हो कि इसका जो ऑल टाइम हाई है वो 214 के आसपास है। उस लेवल से अभी स्टॉक नीचे है, लेकिन जल्द ही एक नई तेजी के साथ स्टॉक आगे बढ़ेगा क्योंकि कंपनी नवरत्न बन चुकी है और आने वाले समय महारत्न बनने की तैयारी शुरू कर चुकी है और इसीलिए स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। अब नई गवर्नमेंट आ चुकी है और देख सकते हो कि जो यहाँ पे देख सकते हो कि अब न्यू और renewable energy minister Pralhad Joshi बन चुके हैं, पहले आर के सिंह थे। तो अब आप देख सकते हो कि उन्होंने कहा है कि सरकार ने जो ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए और पावर सेक्टर के लिए जो योजना बनाई थी वो आगे भी जारी रहेगी और तेज़ी से हम उसको फलीभूत करने की कोशिश करेंगे। जो जो सरकार ने स्कीमें लाई है वो स्कीम आगे भी बढ़ेगी। साथ में जो हमारा ये गोल है 2030 तक के लिए 500 गीगावाट की कैपेसिटी को बनाने का, उसको भी हम तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। तो कुल मिला के आप देख सकते हो कि सरकार में भले ही बदलाव हुआ हो लेकिन योजनाएं वही बढ़ेगी आगे और ऐसे में आने वाले समय संभावना बहुत सारी पॉजिटिव है। ये एक अच्छा मौका है कि खरीदारी किया जाए इरेडा में, क्योंकि ये ग्रीन एनर्जी सेक्टर को 100% फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। अब इसका बिजनेस बहुत ही शानदार है। आप रिवेन्यू देख सकते हो 2020 में 2367 करोड़ के आसपास था, वो 2024 में बढ़ के 4963 करोड़ तक पहुंच गया है। लगातार हर साल बहुत तेज़ी से देख सकते हो कि रेवेन्यू बढ़ रहा है और 4-5 साल में डबल हो चुका है। प्रॉफिट की बात करें तो बहुत भारी उछाल देखने को मिला है।
2020 में जहाँ पे 214 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था पूरे साल का, वो 2024 में 1252 करोड़ तक पहुँच गया है। प्रॉफिट कई गुना बढ़ा है और ये ग्राफ लगातार बढ़ रहा है हर साल, जिससे आप समझ में आ रहा है कि ये कंपनी आने वाले समय कुछ बड़ा धमाका करने को तैयार है। यानी जिस तरह से तेज़ी से इसका प्रॉफिट बढ़ रहा है और जिस तरह से कंपनी ने अपना गोल सेट किया है महारत्न बनने के लिए, ये एक निवेश का सही मौका बन रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पे दाव लगाया जा सकता है, ये आने वाले समय आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। यहाँ पे एक बार पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 156 का पहला सपोर्ट है। गिरावट का दौर शुरू हो जाता है तो 132 तक जा सकता है, भारी गिरावट होती है तो 110 तक जा सकता है। तभी पॉसिबल हो जब बाजार में बहुत बड़ी गिरावट हो। पॉजिटिव माहौल बनेगा तो 202 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार करते ही 224 तक स्टॉक जाएगा। ये बिल्कुल एक नई हाई बनेगी और इसको पार करते ही 248 तीसरा रजिस्टेंस यानी 250 तक स्टॉक जा सकता है। तो बिल्कुल अच्छा मौका है, खरीदारी करनी चाहिए इरेडा में। चलते हैं infibeam avenues की तरफ। 30.70 पर आज क्लोजिंग थी, 0.87% की गिरावट देखने को मिली। अब आप देख सकते हो इंट्राडे में वैसे तो स्टॉक 31 तक गया, लो में 30 गया, एक सीमित दायरे में ट्रेड करा। आप देख ही सकते हो कि स्टॉक 30 के आसपास एक यहाँ पे सेटल होने की कोशिश कर रहा है और ये काफ़ी दिन से प्राइस हमें देखने को मिल रही है। तो ये आज इंट्राडे में भले 31 तक गया हो और लो प्राइस 30 की है। पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में इसमें पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही थी, तेजी बड़ी तो नहीं बनी लेकिन पॉजिटिव क्लोजिंग हो रही थी। आज कुछ गिरावट जरूर हुई है। वैसे जब भारी भरकम बाजार में गिरावट हुई तो स्टॉक करीब 29 तक आ गया था और 4 तारीख को जब मार्केट पूरी तरह से क्रैश कर गया तो ये 27 तक आ गया। लेकिन जैसे ही बाजार रिकवर हुआ फिर से 30 तक पहुंच गया और ये जो 30 की प्राइस है पिछले एक महीने से देखने को हमें मिल रही है। आप देख सकते हो कि ये लगभग 13-14 तारीख को भी अगर आप देखें तो ये प्राइस जो 31 के आसपास थी। ऐसे में हम कह सकते हैं कि 30 के आसपास स्टॉक यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, एक नए ट्रिगर का इंतजार कर रहा है। जल्दी यहाँ पे बड़ी तेज़ी बनेगी और स्टॉक कमाल कर सकता है और 40 की जो इसकी पुरानी है उसको तोड़ के नई हाई बना सकता है। उसके पीछे वजह इसका बिजनेस रिवेन्यू देख सकते हो आप, 2020 में मात्र 632 करोड़ के आसपास था, वो 2024 में 3171 करोड़ तक पहुंच गया। कई गुना बढ़ा रिवेन्यू और बहुत ज़बरदस्त इजाफा देखने को मिला रिवेन्यू में। साथ में प्रॉफिट देखें तो वहाँ पर भी ज़बरदस्त जंप है। 2020 में कंपनी का जो प्रॉफिट था वो देखते हो कि 57 करोड़ के आसपास था मात्र, वो 2024 में 157 करोड़ तक पहुंच गया है। यानी पिछले 3-4 सालों में प्रॉफिट 3 गुना बढ़ चुका है। वाकई में बिजनेस बहुत शानदार है और ऐसे में कह सकते हैं कि infibeam avenues जिसके पास काफ़ी शानदार पोर्टफोलियो अगर आप देखें तो कंपनी का एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिजनेस है और साथ में कंपनी का यूपीआई डिजिटल ट्रांजैक्शन का बिजनेस है। इंडिया के अलावा विश्व के काफ़ी देशों में कंपनी काम कर रही है और ये गुजरात बेस्ड कंपनी आने वाले समय बड़ा धमाका करने को तैयार है। निवेश का ये जरिया बनता है। अब एक बार इसके पिवट लेवल के माध्यम से समझे कि गिरावट का दौर शुरू होगा तो कहाँ जाएगा और तेजी में कहाँ जा सकता है। तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 26 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो 23 तक स्टॉक जाएगा। बहुत गिरावट शुरू हो जाती है तो 20 तक जा सकता है। वैसे तभी पॉसिबल है जब बाजार में बड़ी गिरावट हो जाए, वरना इतना नीचे जाने की संभावना है। 30 पे इसको एक सपोर्ट मिला हुआ है। पॉजिटिव माहौल बना तो 33 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर लिया तो 35 तक स्टॉक जाएगा। तेजी और जा रही है तो फिर 39 तक जा सकता है, अपनी पुरानी हाई के आसपास जा सकता है। ऐसे में इन्वेस्टमेंट का बिल्कुल जरिया बनता है, दाव लगाना चाहिए।
चलते हैं salasar techno इंजीनियरिंग की तरफ। 20.02 पर आज क्लोजिंग थी, 0.10% की मामूली सी तेजी देखने को मिली। वैसे ये स्टॉक भी 20 के आसपास बहुत समय से स्ट्रगल कर रहा है और एक मजबूत सपोर्ट इसको मिला हुआ, ये बात तो क्लियर दिख रही है। आज 20 की जो प्राइस है और जब मार्केट क्रैश कर गया उस दिन ये 19 तक आ गया था, लेकिन फिर ये 20 तक आ गया है और ये 20 की जो प्राइस है हमें कम से कम एक महीने से देखने को मिल रही है। आप देख ही सकते हो 13/5 को भी इसकी प्राइस 19 के आसपास थी, 19 के आसपास से आप देखें तो इस समय 20 के आसपास, तो बिल्कुल एक महीने से स्टॉक उसी लेवल पे है। अब एक नए ट्रिगर का इंतजार कर रहा है और ये स्टॉक भी बिल्कुल दौड़ेगा। खरीदारी का बिल्कुल सही मौका बना है, बड़ी गिरावट इसमें नहीं हो रही है। 20 के आसपास स्टॉक बहुत मजबूत दिख रहा है। वैसे जो इसकी हाई थी वो ऑल टाइम हाई 33 के आसपास है, उस लेवल से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। यहाँ पे अगर हम इसका बिजनेस देखें तो बहुत ही शानदार है। 2020 में जहाँ पे इनका रेवेन्यू 526 करोड़ के आसपास था, वो 2024 में 1208 करोड़ तक पहुँच गया है। डबल से ज़्यादा रेवेन्यू बढ़ चुका है पिछले 4-5 सालों में। और साथ में प्रॉफिट देखें तो उसमें भी ज़बरदस्त जंप है। 2020 में मात्र 22 करोड़ का प्रॉफिट था पूरे साल का, वो 2024 में 52 करोड़ तक पहुंच गया, यानी प्रॉफिट डबल हो चुका है। तो लगातार प्रॉफिट बढ़ रहा है, रेवेन्यू बढ़ रहा है। और आपको ये पता ही होगा कि बड़ी-बड़ी कंपनियों के साथ में बिजनेस टाइप है। कंपनी हर तरह के टेलीकॉम टावर बनाती है, चाहे जियो हो एयरटेल, उनके लिए टावर बनाने का काम कंपनी करती है। इसके अलावा रेलवे के बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनाती है, सोलर प्लेट बनाती है, सोलर के लिए प्रोजेक्ट के लिए काफ़ी कुछ बना के देती है। तो रेलवेज के लिए हो या फिर ग्रीन एनर्जी के लिए हो, टेलीकॉम सेक्टर के लिए, ये कंपनी हर तरह के प्रोडक्ट बनाती है। काफ़ी शानदार और मोनोपोली बिजनेस है, दाव लगाना चाहिए, बहुत ही शानदार आने वाले इसमें रिटर्न दे सकता है। अब एक बार पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 18 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो 16 तक स्टॉक जा सकता है। गिरावट और बढ़ेगी तो 15 तक जाने की संभावना बनेगी। पॉजिटिव माहौल बना तो 21 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार करते ही 22 तक स्टॉक जाएगा और एक बार 22 को पास करते फिर 24 तक जा सकता है। ऐसे में एक अच्छा निवेश का मौका है, दाव लगाना चाहिए। आरवीएनएल जैसे जॉइंट वेंचर्स बने हुए इसके आरवीएनएल के साथ मिलकर बहुत सारे प्रोजेक्ट कंपनी कर रही है। अब चलते हैं हम उस स्टॉक की तरफ जो हमें बहुत ही शानदार स्प्लिट देने जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम बात करें हैं शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़ की, तो 1515 पर प्राइस थी, 0.13% की गिरावट देखने को मिली। अब यहाँ पे देख तो कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। कंपनी वन फाइव के रेशो में यहाँ पे स्प्लिट देने जा रही है, उसकी रिकॉर्ड डेट भी आ चुकी है 27 जून 2024। तो इसी महीने की 27 तारीख के पहले अगर आपके demate account में शेयर आ जाते हैं तो आपको स्प्लिट का फ़ायदा मिल जाएगा। और सबसे जो बड़ी बात है, कंपनी शेयर मार्केट का काम करती है, ब्रोकिंग बिजनेस करती है, हर तरह के फाइनेंशियल प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है, म्यूचुअल फंड का बिजनेस करती है, एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड करती है और रिटेल कॉर्पोरेट क्लाइंट है इनके पास। और सबसे जो बड़ी बात है, क्रिसिल की तरफ से इनकी रेटिंग काफ़ी अच्छी अपग्रेड की गई है। तो क्रिसिल ने ए प्लस रेटिंग दिया और स्टेबल आउटलुक दिया, लॉन्ग टर्म रेटिंग काफ़ी अच्छी है, शॉर्ट टर्म रेटिंग भी ए वन प्लस की है। तो कुल मिला के अच्छी रेटिंग मिल रही है, काफ़ी अच्छा बिजनेस है। और सबसे बड़ी बात है, कंपनी का पिछले काफ़ी समय से जो रिजल्ट है वो क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी बेहतर दे रही है। पिछले पाँच साल का अगर सी ए जी आर देखें तो वो seventy six point nine percent के आसपास, जो काफ़ी अच्छा है, यानी प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। आर ओ ई देखें तो पिछले तीन साल का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो thirty eight point eight percent के आसपास, जो बहुत ही अच्छी बात है। प्रमोटर की होल्डिंग इंक्रीज हुई है three point two nine percent last quarter में। तो कुल मिला के देख सकते हो इसमें दाव लगाने का मौका है, इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.